भारती ये वायु सेना के विंग कमांडर जाबाज अभिनंदन का दिब्य अभिनंदन पूरे भारत ने जोश करोस और हुंकार के साथ किया अलगभग 56 घंटे में उनकी वापसी हुई अब सभी के जहन में कही सवाल कौद रहा है कि जिस प्रकार का पाकिस्तान में एक वीडि बेवार नहीं हुआ और इन लोगों ने हमारा ख्याल रखा मीडिया पर भी करारा प्रहार करते हुए तब इनंदन ने कहा भारती मीडिया किसी मावले को जोड़ तोड़ करके नमत मिर्च लगा करके ऐसे उनका कहना था यह सुखद नहीं है उन्होंने कहा यह बात मैं वहा बात निकली यह द्यव की दर्जनों कट हैं आपने भी देखा होगा हमने भी देखा बार बार कट करके उसे इडिट करके जोड़ा गया है बात सही है जान बचाने के लिए बिक्ति कुछ भी कहेगा धर्म भी कहता है कि यदि इसी परिस्तियां आए तो पहले किसी भी तरह स आप अपनी चान में जाएए जीवन बड़ा बभूले है यदि इस तरह से भयत रास दे करके डरा धूंका करके और कलेजे पर चड़ करके ऐसा करवाया गया है तो अभिनंदन अब बोल अभिनंदन चुप न रह अब बोल और पूरे विशु के सामने पाकिस्तान की पोल ख प्पानी जाएगा अभिनंदन की सवकुसल वापसी भारत में हुई है पाकिस्तान बार-बार कर रहा है कि हमारा धन्यबाद करना चाहिए उनको भारत के लोगों ने नहीं किया एक सवाल और है जैसे तमाम घटनाओं का मैंने वलेख किया है कोई कोई मोबाइल चोरी मिल कोई और चोर मिल या है तो लोग पीटना शुरू करेंगे बुरी तरह से पीटते हैं जो आएगा वो हाथ साफ करेगा मरने के बाद भी लोग मारते हैं कई घटना है तो हमने देखा है कुछ अपराधियों को भी पिटते और जान जाते हुए देखा है पर यहां से तोड़कर के यहां रख दिया गया हाथ तोड़कर के यहां से यहां रख दिया गया कोई मांता नहीं है भी आक्रामक को टी एक बात साफ है कि काल के मूह से अबिननदन वापस आयए कालMOसे व्क्रायwhy से सेर और किसी तो परमात्मा ने सकुसल वापस लाया है, क्योंकि पब्लिक मार डालती है, पब्लिक यह जान करके, यहां भी तमाम घटनाए हुई है और पता लग जाए, जैसे कोई दुर घटना हो जाए, आपने देखा होगा जीवन में, मैंने बहुत देखा है, मैंने रोकने का प्रियास भी किया है, और उसमें, उस रोकने के प्रियास में, मुझे भी चोटे लगी है, यहां इस तरह से हो रहा है, बस यह कही आवाज उरती है, मारो, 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 जो आएगा, वो हम मारेगा, कोई टंडा से पीत रहा है, कोई लात गूसों से पीत रहा है, तो जान बची, सेना अच्छा बेवार किया है, तो यह बात भी सामने लाई जानी चाहिए, और अगर मार पीट करके, भाय वतरास दे करके, ऐसा किया गया है, तो अभिनंदन पूरे मीडिया के सामने, बैस्वी कस्तर पर उसका पोल आपको खोलना चाहिए, आज निर्मला सीता रमण जी मिली है अभिनंदन से, अभिनंदन ने नाश्ता वस्ता भी किया है, एडली खाया है, तमाम अधिकारियों उन्हें बिल करके उन से बाचित किया है, स्वाष्ट महसूस हो रहे है, कई सवाल है, क्या पाकिस्तान ने कोई ऐसा चीप लगाया है, उनके बीतर इसकी बिजाच की जानी है ऐसा तो कुछ नहीं खिलाए गया जिससे उनकी मांसी की स्थिति ठीक नहों यह तमाम सवाल ऐसे हैं खाना में क्या दिया गया कहां रखा गया किल किन लोगों ने बात किया और किस प्रकार मांसी कर तर एक बात और है उस जाबाज बहादूर विंग कमांडर की भूरी भूरी प्रसंसादेश कर रहा है विश्व कर रहा है आप महसूस करिए एक तो पाकिस्तान के यप 16 को खजड़ते हुए गए मार गिराया जैसा पताया जा रहा है इनका अंबीगी 21 नस्ठ हुआ बैरा सूट से कुदे यह नस्ठ होना इनका विमान का नस्ठ होना बैरा सूट से कुदना यही वह अभी से है जहां हर्ट अटेक हो जाएगा आदमी मर वहादूरी से बैरा सूट से मारा समुद्र पर जाएगा यह डिल पर जाएगा ठाएक अब तो जीवन हमारा गया अब अब जर बैर अब नदन कोचा अंब कहा हैं किसी ने बताया हैं हिंदुस्तान में हैं भारत माता के नारे लगाते हैं फिर उदर से नारा लगता है पाकिस्तान जिंदाबाद फिर भायर करते हैं जान बचाते हैं कुछ जो आवसे पेपर हैं उसको निगल जाते हैं पानी में तूटते हैं कि सब सामाने घटनाएं कि अभिननन के चाहता हूं ऑफिननन से चाहता हूं समाज के सामने आपको रखने क्या हो सकता है कि इसको पुलिस ने अरिष्ट किया, कोई अबराद दर्ज हुआ, पुलिस बिना उस से पूछे भी बयान दर्ज कर देती है कि इसने ऐसा कहा लेकिन असली बात जब कोर्ट में बयान देगा वह वेक्ति तो वहीं असली सत्य मानी जाएगी तो इसके बयान में कोई मतलब नहीं होता जब मैं स्टेट के सामने बयान होगा वही यह अथार्थ से पुरसित है आपको देखना है कि अभिनंदन क्या बताते ह है और उनके साथ किस प्रकार का सुलूप किया गया है बीर अभिनंदन बोल और विस्व के सामने पाकिस्तान की बोल खोड़ दने बात वस्तों मैं हूं ब्रजबुसर दूबे समय समय पर ऐसे तमाम जो देश-बिदेश से जुड़ी हुई जानकारिया है हमारे प्रतिरच् स्कृति से ले करके ग्रामिण आंचल और ब्रश्चाचार उन्मूलन मानव इकार नैतिक पक्ष इस तरह से जो भी विसर है सिक्षा चिकित्सा मैं सब पर अपने अल्प विवेक की आधार पर आप सबसे समाधर ठापित करता रहूंगा आसा है आप सबी को पसंद आएगा जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो मैं बिनम्रता पुर्बक आधर के साथ चाहूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार दे आज हम हैं 2 मार्च 2019 को साम के बक्त इस पक्ष का अनावरन करते हुए और अपनी बाग रखते हुए सभी को बिनम्र भाव से यतोचित नमस्कार